कृशी, पर्यावरन, ग्रामिन विकास, गाउं का जीवन, सबका दरपन, ग्रीन टीवी अब देखिए ग्रीन टीवी, यूटूब पर भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाएं तो दोस्तों इसी के साथ आईए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से विशाल जी से जो कि बिहार के वेस्ट चमपारन के रहने वाले हैं और जानते हैं क्या है इनका सवाल हलो, विशाल जी बात कर रहे है, नमशकार सर मैं अंश्यू बोल लिए हूँ ग्रीन टीवी से अच्छा विशाल जी ये आपने एक अलग ही सोच रखी है और गैनोडर्मा मश्रूम के बारे में जानना चाहते हैं विशेशतर से ये मेडिकल और श्दी गुन इसमें जादा होते हैं इसलिए इसको उगया जाता है जो हमारा सबसे बढ़िया ट्रेनिंग सेंटर है मश्रूम का वो नेशनल रिसर्च सेंटर फॉर मश्रूम सोलन चंबागाट सोलन हिमाचल प्रदेश में है वहाँ आप संपर्क करेंगे तो वहाँ मैंने वहाँ संपर्क किया हुआ था हां तो क्या कहना है अब इस पर काम नहीं चल रहा है अच्छा तो जब भी चलेगा उनके पास सबसे अधिक सूचना है और सबसे विश्रसनी सूचना है यह जो गैनर डर्मा मश्रूम जो है यह सर यह चुतीनफ प्रगाम उसका देखे हुए है जी वन विवाग जो होती है उसकी तो वन विवाग से संपर करने लेकिन गैनोडर्मा मश्रूम का मैंने इसलिए बताया है चंबागाट का कि ये राष्ट्रे अनुसंधान केंदर है वहाँ पर तो फिर एक और इंस्टिटूट है जो बैंगलोर में है उनसे थोड़ा पूच लें इंडियन इंस्टिटूट ऑफ होटी कल्चर रिसर्च ये बैंगलोर में है वहाँ भी चूंकि मश्रूम को होटी कल्चर वालों ने भी लिया है नहीं तो जैसा कि आप बता रहे हैं वन विभाग अगर कहीं मश्रूम करता है तो वन विभाग का जो हमारा सबसे बड़ा कैंद रहे है वह देहरादून में है फॉरस्ट रिसर्च इंस्टिटूट और स्ट्रेसर्च इंस्टिटूट में थोड़ा पता करने कि इस तरह के वह प्रिश्क्षन कब दे रहा है सर आपका बहुत-बहुत शुक्रिया हमसे जुनने के लिए अपने सवाल हमसे पूशने के देखिए ग्रीन टीवी यूट्यूब पर भी बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं